Hello guys, welcome back to my channel. आज हम डिस्कस करेंगे contribution of Indian artist in national freedom struggle. मतलब Indian artist ने अपने क्या contribution दिया national freedom struggle में। आपको जैसे पता ही है कि जब पहले इंडिया में कौन आए थे, मुगल्स आए थे, उसके बाद कौन आ गए थे, तो ब्रिटिशर्स आए थे। तो जब ब्रिटिशर्स आए थे तो mughal school of art और rajasthani school of art का इम्पैक्ट कम होने लगा था। क्यों होने लगा था? क्योंकि ब्रिटिशर्स ने अपना वेस्टर्न स्कूल ऑफ art था इंडिया वालों पे थोप दिया था, उनको यही अपनाने को कह लिया था। तो इससे क्या हुआ था, हमारे कई सारे लीडर्स थे, कई सारे artist थे, उन्होंने अपने अपना विरोध जताया था। लीडर्स थे जो artist थे, उन्होंने पेंटिंग्स के अकॉर्डिंग पेंटिंग्स बनाई थी, लोगों को इंस्पायर किया था। ये मैं आपको ओवरव्यू दे रही हूँ एक तरह से। उन्होंने लोगों को इंस्पायर किया था कि कैसे वो अपने अपने हक के लिए लड़ सकते हैं। तो वही सब कुछ हमें इसके अंदर पढ़ना है कि कौन कौन से artist ने क्या क्या किया था। देखते हैं। Art and artistic creations have always been a reflection of social, economic and intellectual environment of society. मतलब जो भी हमारे आर्ट होते हैं और आर्टिस्टिक क्रिएशंस होती हैं, वो हमेशा जो सोसाइटी की सोशल, इकोनॉमिक, इंटेलेक्चुअल इन्वायरमेंट होता है उसकी रिफ्लेक्शन होता है, मतलब उसके बारे में हमें बताते हैं। आगे देखते हैं। It is well known fact that the Indian freedom movement had a deep impact on a public life. जब इंडिया का freedom मूवमेंट चला था तो उसके ऊपर क्या पब्लिक की लाइफ में बहुत ज्यादा इम्पैक्ट पड़ा था। आगे देखते हैं। Mahatma Gandhi and Jawaharlal Nehru encourage many artist. तो हमारे जो ये लीडर्स थे महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, इन्होंने बहुत सारे artist को क्या किया था, इनकरेज किया था कि वो, वो भी खुद लड़ाई में उतरे, इंडिया की पेंटिंग्स बनाए ताकि लोगों को क्या पता चले, अपनी पेंटिंग्स के बारे में पता चले और अपने हक के लिए वो भी लड़े। देखते हैं। Firstly Mughals betrayed India classical art and thereafter Britishers did the same with the Indian art. यही मैंने आपको बताया, पहले मुगल्स आए थे, फिर कौन आगे थे, उन्होंने क्या किया था, इंडिया के आर्ट को क्या किया था, खत्म करने की कोशिश की थी, जिससे क्या बना था, mughal school of art. उसके बाद कौन आए थे, ब्रिटिशर्स आए थे, उन्होंने भी यही काम किया था, उन्होंने भी क्या किया, Indian आर्ट को दबाने की कोशिश करी। They change the education system, उन्होंने इंडिया के एजुकेशन सिस्टम को भी क्या कर दिया, चेंज कर दिया। Bengal school of art contributed to the freedom movement. फिर उसके बाद क्या हुआ, bengal school of art ने बहुत ज्यादा contribution किया freedom मूवमेंट के लिए। तो ये अगर आपने पढ़ना है कि कैसे किया, तो वो मैंने ओरिजिन एंड डेवलपमेंट में आपको अच्छे से समझाया है, उसका लिंक मैं आपको आई बटन पे भी दे दूंगी, नहीं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक मिल जाएगा। आप वहां से जाके ओरिजिन एंड डेवलपमेंट में अच्छे से समझ सकते हैं कि कैसे bengal school of art ने अपना contribution दिया था, क्या क्या हुआ था उस टाइम पे। अभी हम देखते हैं कि कौन कौन से artist ने कौन कौन सी पेंटिंग बनाई थी। इसमें से आपको सब कुछ तो अच्छे से याद नहीं रखना है, थोड़ा बहुत आपको अच्छे से याद रखना है और आपको अच्छे से भी पेपर में फुल नंबर भी मिल जाएंगे। अभी देखते हैं, भारत माता की पेंटिंग बनाई थी अबिंद्रनाथ टैगोर जी ने। हमने पांच अपने पांच छह artist हमने पढ़े थे अपनी पिछली वीडियो में कि कौन कौन से artist ने क्या किया था, अपना contribution दिया था national freedom में। तो उन्हीं artist के आज हम पेंटिंग्स के बारे में भी अच्छे से पढ़ लेते हैं। भारत माता बाय अबिंद्रनाथ टैगोर। अबिंद्रनाथ टैगोर जी ने किसकी पेंटिंग बनाई थी, भारत माता की पेंटिंग बनाई थी। इन्होंने देखते हैं कैसी पेंटिंग बनाई थी, आप स्क्रीन पे दिख रही होगी आपको पेंटिंग। चलो आप स्टार्ट करते हैं।
Rabindranath Bharat Mata was based on the theme रोटी कपड़ा मकान। इनकी भारत माता का थीम था, मतलब इनकी भारत माता शो करती थी रोटी कपड़ा और मकान को। आप फोटो में भी देखिए, फूड क्लोथिंग और शेल्टर को इनकी भारत माता शो करती थी। He portrayed a young woman with four arms holding objects in a manner of Hindu goddess. मतलब इन्होंने क्या किया था, एक यंग वुमेन दिखाई थी जिसकी फोर आर्म्स दिखाई थी और चारों आर्म्स में उन्होंने क्या कर रखा था, कुछ ना कुछ पकड़ रखा था। और इस तरह से उस फिगर को शो किया गया था कि वो ऐसा लग रहा था हिंदू, जैसे हिंदू लोगों के भगवान हो, उनकी देवी हो। आगे देखते हैं। It showed a Bengali peasant woman wrapped in saffron from head to toe. क्या दिखाया गया है, एक बंगाली पीजेंट वुमेन खड़ी है, बंगाल की एक वुमेन खड़ी है जिन्होंने क्या करके सैफरन का कपड़ा पाया, सैफरन कलर का कपड़ा पाया हुआ है हेड से लेके टो तक। आगे देखते हैं। Holding in her four hands a piece of white cloth. क्या क्या पकड़ा हुआ उन्होंने अपने चार हाथों में, एक व्हाइट क्लोथ दिखाया गया, अ बुक दिखाई गई है, अ शेफ ऑफ ग्रेन दिखाया, खाना दिखाया गया एंड अ रोजरी और एक माला दिखाई गई है। तो इसकी पेंटिंग का थीम क्या था इनका, रोटी कपड़ा और मकान। तो आप इसमें से कुछ भी थोड़ा बहुत एक्सप्लेन अच्छे से कर सकते हैं। आगे देखते हैं अमृता शेरगिल का क्या वर्जन था भारत माता के ऊपर। ये सब कुछ सिर्फ लोगों को इंस्पायर करने के लिए पेंटिंग्स बनाई जा रही थी ताकि वो अपने हक के लिए लड़े, उन्हें पता चले कि इंडिया का भी खुद का एक आर्ट है, वो वेस्टर्न आर्ट से इतने इन्फ्लुएंस ना हो। आगे देखते हैं अमृता शेरगिल ने क्या बताया। Amrita Shergill also painted a Mother India but it was a realistic image. उन्होंने क्या दिखाई थी, एक रियल इमेज दिखाई थी एक तरह से इंडिया की उस टाइम पे जो भी रियल इमेज थी वो उन्होंने शो की थी। ये इमेज थी बहुत ज्यादा डाउन टू अर्थ थी। अब आगे देखते हैं। She painted Bharat Mata as a poor peasant woman with her poor children. उन्होंने क्या दिखाई, एक भारत माता दिखाई जो कि क्या थी, एक पुअर पीजेंट वुमेन थी। ये important आपकी लाइन कि ये एक पुअर पीजेंट वुमेन थी विद हर पुअर चिल्ड्रन, जिसके क्या थे, एक बहुत गरीब बच्चे थे, and a boy in her lap, और उनकी गोदी में भी एक बच्चा बैठा हुआ है, and a daughter by her side, और उनकी साइड में एक उनकी डॉटर बैठी हुई है। तो ये किसने दिखाया था, अमृता शेरगिल ने अपनी भारत माता की पिक्चर में। The theme is poverty of rural India. उनका दिखाने का क्या मकसद था, उनका ये मकसद था कि इंडिया में कितनी ज्यादा गरीबी है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं पूर्णा घोष जी से। उन्होंने क्या किया था, ये अनदर artist थे, पेंटेड भारत माता, जिन्होंने भारत माता की पेंटिंग बनाई थी। ऐसे ही बहुत सारे artist थे जिन्होंने भारत माता की पेंटिंग बनाई थी। आपको इन तीन के बारे में याद रखना है, अमृता शेरगिल और हमने पहले किसकी पढ़ी थी, रविंद्रनाथ टैगोर जी की। तो उनके अलावा ये कौन थे, पूर्णा घोष। इन्होंने बनाई अपनी भारत माता जो बेस थी, based on a song by Dwijendra Lal Roy, who's referred to be to his motherland as Bharat Janani, who rises from the blue sea. उन्होंने ऐसी भारत माता बनाई थी जो कहाँ से निकल रही थी, ब्लू सी से निकल रही थी, मतलब ब्लू समुंदर से निकल रही थी। और उन्होंने एक गाने पे बेस्ड होके, इनके गाने पे बेस्ड होके, इनके गाने से रेफर होके ये पिक्चर बनाई थी, जिस गाने में क्या बताया गया, भारत माता को क्या कहा गया, भारत जननी।
आगे देखते हैं नंदलाल बोस जी ने क्या contribution दिया अपना। Nandlal Bose another artist of Bengal school, ये बहुत फेमस artist है, हमने इसके बारे में ओरिजिन एंड डेवलपमेंट में भी पढ़ा है। तो इन्होंने क्या करा था, another artist of Bengal school contributed gently to the Indian national movement as ही painted the portraits of national leaders and Swaraj movement. इन्होंने क्या किए थे, बहुत सारे national लीडर जैसे महात्मा गांधी जी का क्या दिखाए थे, वो दिखाए पोर्ट्रेट्स दिखाए थे अपनी पेंटिंग में, और स्वराज मूवमेंट को भी अच्छे से अपनी पेंटिंग के अकॉर्डिंग दिखाया था, जिससे लोग क्या हुए, इन्फ्लुएंस हुए और अपने हक के लिए लड़े। आगे देखते हैं हम गगनेंद्र नाथ टैगोर जी का क्या, क्या किया था इन्होंने, made a picture on Jallianwala Bagh massacre, declaration of peace in Punjab, highlighting a betrayal act and hatred of Indians towards the British. उन्होंने क्या दिखाया था कि आपको पता होगा जलियांवाला बाग में क्या हुआ था, तो उसके अकॉर्डिंग उन्होंने उसी की पिक्चर बनाई थी एक तरह से, और लिखा था कि डिक्लेरेशन ऑफ पीस, मतलब वो उन्होंने पंजाब में शांति के लिए मांग की थी, डिक्लेयर किया था। उन्होंने दिखाया था कि कैसे ब्रिटिशर्स ने Indian के खिलाफ जो भी किया था वो सब कुछ उन्होंने अपनी पेंटिंग में अच्छे से शो किया था। हम अपने पांच कंट्रीब्यूटर के बारे में तो डिस्कस कर चुके हैं, यह हमारे लास्ट कंट्रीब्यूटर जो गया आसित कुमार हल्दर। इसके अलावा भी बहुत से artist थे, लेकिन हमें अभी इन पांच छह बारे में, पांच छह के बारे में ही लिखना है, और आपको इनमें से कुछ जो भी याद रहे अच्छे से वो लिख सकते हैं। देखते हैं Asit Kumar Haldar, best known for the project of documenting cave art of Ajanta and Bagh. ये हमने पढ़ लिया है अच्छे से, पढ़ा था मतलब अपनी लास्ट वीडियो में, उसमें भी मैंने आपको बताया था कि लेडी हरिंगम के लिए आसित कुमार हल्दर जी ने अजंता की गुफाएं बनाई थी और बाकी भी गुफाएं को पेंट किया था। आगे देखते हैं लाइक नंदलाल बोस, ये आपका एक तरह से ओवरव्यू लास्ट में लिखना है आपको। Like Nandlal Bose and Rabindranath Tagore, artist like M A R Chughtai painted a number of themes related with the fight for independence. अब मैंने आपको बताया था इनके अलावा भी बहुत से artist थे जिन्होंने अपना अपना contribution दिया था Indian के, इंडिया के इंडिपेंडेंस के लिए। तो इनमें से एक है एम ए आर चुगताई। आप और भी कई नाम याद कर सकते हैं जो आपकी बुक में लिखे हुए हैं, नहीं तो आप सिर्फ ये लिख सकते हैं like M A R Chughtai painted a number of themes related to the fight for independence. आगे देखते हैं they come out with excellent art work over the rigid western art. इन्होंने क्या किया था, बहुत अच्छा आर्ट वर्क किया था, जो किससे लड़ाई कर रहे थे, क्योंकि वो वेस्टर्न आर्ट से, जिस मतलब उन्होंने अपने टक्कर, उनकी टक्कर का आर्ट किया था। तो मैं होप करती हूँ आपको आज contribution की अच्छे से समझ आ गया होगा। तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक कर दें, मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.